ओम शांति। हमारे चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम एक सुंदर कहानी लेकर आए हैं, जिसका शीर्षक है तीसरा samajhdar mitra। आइए सुनते हैं कहानी। बहुत समय पहले की बात है, दो दोस्तों को एक बहुत बड़े खजाने का नक्शा मिला। खजाना किसी रेगिस्तान के बीचों बीच था। दोनों ने योजना बनानी शुरू की। खजाने तक पहुँचने के लिए बहुत लंबा समय लगता और रास्ते में भूख प्यास से मर जाने का भी खतरा था। बहुत विचार करने पर दोनों ने तय किया कि इस योजना में एक और समझदार दोस्त को शामिल किया जाए, ताकि वे एक और ऊंट अपने साथ ले जा सकें, जिस पर खाने पीने का ढेर सारा सामान भी आ जाए और खजाना अधिक होने पर वे उसे ऊंट पर ढो भी सकें। पर सवाल ये उठा कि चुनाव किसका किया जाए। बहुत सोचने के बाद मुकेश और सुरेश को चुना गया। दोनों हर तरह से बिल्कुल एक तरह के थे और कहना मुश्किल था कि दोनों में अधिक बुद्धिमान कौन है। इसलिए एक प्रतियोगिता के जरिए सही व्यक्ति का चुनाव करने का फैसला किया गया। दोनों दोस्तों ने उन्हें एक निश्चित स्थान पर बुलाया और बोले, आप लोगों को अपने अपने ऊंट पर सवार होकर सामने दिख रहे रास्ते पर आगे बढ़ना है। कुछ दूर जाने के बाद ये रास्ता दो अलग-अलग रास्तों में बढ़ जाएगा, एक सही और एक गलत। जो इंसान सही रास्ते पर जाएगा वही हमारा तीसरा साथी बनेगा और खजाने का एक तिहाई हिस्सा उसका होगा। दोनों ने आगे बढ़ना शुरू किया और उस बिंदु पर पहुंच गए जहां से रास्ता बटा हुआ था। वहां पहुंचकर मुकेश ने इधर-उधर देखा, उसे दोनों रास्तों में कोई अंतर नहीं समझ आया और वह जल्दी से बाईं तरफ बढ़ गया, जबकि सुरेश बहुत देर तक उन रास्तों की ओर देखता रहा और उन पर आगे बढ़ने के नतीजे के बारे में सोचता रहा। करीब एक घंटे बाद बाईं ओर के रास्ते पर धूल उड़ती दिखाई दी। मुकेश बड़ी तेजी से उस रास्ते से वापस आ रहा था। उसे देखते ही सुरेश मुस्कुराया और बोला, गलत रास्ता? हाँ शायद, मुकेश ने जवाब दिया। दोनों दोस्त छुपकर यह सब देख रहे थे और वे तुरंत उनके सामने आए और बोले, बधाई हो। शुक्रिया, सुरेश ने फौरन जवाब दिया। तुम्हें नहीं, हमने मुकेश को चुना है, दोनों दोस्त एक साथ बोले। पर मुकेश तो गलत रास्ते पर आगे बढ़ा था, फिर उसे क्यों चुना जा रहा है? सुरेश गुस्से में बोला।
क्योंकि उसने ये पता लगा लिया कि गलत रास्ता कौन सा है और अब वो सही रास्ते पर आगे जा सकता है, जबकि तुमने पूरा वक्त बस एक जगह बैठकर यही सोचने में गंवा दिया कि कौन सा रास्ता सही है और कौन सा गलत। समझदारी किसी चीज़ के बारे में ज़रूरत से ज़्यादा सोचने में नहीं, बल्कि एक समय के बाद उस पर काम करने और तजुर्बे से सीख लेने में है। दोस्तों ने अपनी बात पूरी की। मित्रों, हमारे जीवन में भी कभी ना कभी ऐसा क्षण आता है जहां हम निर्णय नहीं कर पाते कि कौन सा रास्ता सही है, कौन सा गलत। और ऐसे में बहुत से लोग बस सोच विचार करने में अपना काफ़ी समय बर्बाद कर देते हैं, जबकि ज़रूरत इस बात की है कि चीज़ों को सर्वेक्षण करने की बजाय मुकेश की तरह अपने लक्ष्य को सावधानी पूर्वक समझकर उस पर कार्य किया जाए और अपने योग्यता के आधार पर आगे बढ़ा जाए। अगर आप सभी को मेरी कहानी अच्छी लगी हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, कमेंट्स करिए और शेयर ज़रूर करिएगा। ओम शांति।